हेलो बच्चों, welcome to our channel SRS Learning. और बच्चों ये आपकी बेटा मैथमेटिक्स की सेकंड क्लास की बेटा वर्कशीट है। वर्कशीट का जो नंबर है वो है 127, 127 और जो हमारी बच्चों डेट है वो है 8 दिसंबर 2020। ठीक है बच्चों, सबसे पहले आपको जो यहाँ पे करना है वो आपको अपना नाम लिखना है और यहाँ पे आपको अपनी क्लास टीचर का या जो टीचर है वो पढ़ाती हैं वो लिखना है। ठीक है, अब क्या है, हम पढ़ना शुरू करते हैं। मेरी गुल्लक क्या है? गुल्लक आपको सभी को पता है, जिसमें आप क्या है, जो भी आपको पॉकेट मनी मिलती है वो आप रखते हैं या आपके रिश्तेदार आपको पैसे दे के जाते हैं वो उसमें आप सेव करके रखते हैं। क्या है मेरी गुल्लक? अब हम पढ़ते हैं और समझते हैं कि एक मोहल्ले के सभी लोगों ने मिलकर गेट के पास एक सैनिटाइज़र डिस्पेंसर, सैनिटाइज़र डिस्पेंसर लगाने का सोचा कि ये तो बड़ा अच्छा सोच है, क्योंकि आजकल क्या है, हमें इस तरीके की सोच रखनी चाहिए क्योंकि कोविड नाइन्टीन है और हमें इस तरह का प्रयास हमें करना चाहिए। सभी लोगों ने इसके लिए पैसे इकट्ठे किए तो बच्चों ने भी क्या है, अपने पैसे देने का निश्चय किया। ये बच्चों की जो आदत है इस प्रकार की बहुत अच्छी है बच्चों। सभी बच्चे दौड़कर अपने अपने घर गए। उन्होंने अपनी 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 गुल्लक का खोली और उसमें रखे पैसों को गिनने लगे। सबसे पहले प्रिया जो है, प्रिया ने अपनी गुल्लक खोली। उसकी गुल्लक में दस रुपये के तीन नोट थे। दस रुपये के कितने नोट थे? तीन, और एक रुपये के दो सिक्के थे। उन्हें गिना, उन्हें गिना, ठीक है, उन्हें गिना और कहा मेरे पास बत्तीस रुपये हैं। आपको पता है बच्चों, सभी, सभी की गुल्लक में सिर्फ दस रुपये के नोट और एक रुपये के सिक्के ही जमा थे। सबके में क्या है, दस रुपये के नोट थे और सिक्के ही जमा थे। अब क्या करना है हमको कि नीचे दी गई तालिका में हर बच्चे के गुल्लक से निकले दस के नोट और एक के सिक्के बने हुए हैं। हर बच्चे गुल्लक से कितने रुपए निकाले इसका हमें पता लगाना है। जैसे आपको प्रिया है, प्रिया का क्या है, दस रुपये के तीन नोट है। ये रहा देखो, एक नोट, दो, तीन, तीस रुपये और दो, दो एक के सिक्के, तो कितने हो गए, बत्तीस। ऐसे ही हमें आगे पता लगाना है। ये क्या है, सुरेश के पास क्या है, दस के दो नोट है और एक रुपये कितने सिक्के हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच, तो कितने हो गए इसके पास, पच्चीस रुपये हो गए, ट्वेंटी फाइव रुपीज़। ठीक है बच्चे, ये साइन जो आप देख रहे हैं ये रुपीज़ का साइन होता है। अब क्या है, मोना के पास दस रुपये का एक नोट है और एक रुपये के एक, दो, तीन, तीन नोट, तीन सिक्के हैं, तो टोटल कितने हो गए, तेरह रुपये। ऐसे ही राधा के पास दस रुपये के दो नोट हैं और एक रुपये के कितने सिक्के हैं, वन, टू, थ्री, फोर, चार, तो इसके पास कितने हो गए बच्चे, चौबीस रुपये, ट्वेंटी फोर। ऐसे ही शमी के पास, शमीम के पास एक, दो, तीन, चार, चार नोट तो दस रुपये के हैं और कितने सिक्के हैं उसके पास, एक, दो, तीन, तो इसके पास कितने हो गए, फोर्टी थ्री। ठीक है, तो ये क्या हो गए, फोर्टी थ्री रुपये। तो बच्चे ये आप यहाँ से बेटा देख के उतार लीजिएगा, मुझे पूरी उम्मीद है बच्चों आपको समझ में आ रहा होगा।
ठीक है तो क्या है आप, आपने गुल्लक के रूपों का पता कैसे लगाया? ऑडियो और वीडियो के द्वारा अपनी टीचर को बताइए। आप क्या अपनी वीडियो या ऑडियो बना सकते हैं। जिस तरीके से मैंने आपको समझाया है, आप उसी तरीके से समझाइए। कैसे समझाएँगे आपके? राधा के पास दस रुपये के दो नोट हैं तो तो हो गए बीस रुपये, ठीक है? और एक रुपये के चार सिक्के हैं तो हम प्लस करेंगे चार में तो टोटल हो गए बीस, चौबीस रुपये। तो आप इस तरीके से ही समझा के एक्सप्लेन कीजिए और अपनी मैडम को क्या है इसका वीडियो या ऑडियो बना के बच्चे भेजें। ठीक है, और हाँ बच्चों, साथ में अगर आपको पेरेंट्स आपके पैसे दे रहे हैं, जैसे इन्होंने क्या है, बहुत अच्छा काम किया बच्चों ने, क्या है किसी की मदद करके तो हमें एक बात और ध्यान रखनी है बच्चों, हमें कभी भी फिजूल खर्ची नहीं करनी है। ठीक है ना, हर, क्योंकि आप देख रहे हैं कि कोविड नाइन्टीन चल रहा है, इसमें पैसों की कितनी दिक्कत हुई है, लोग पता नहीं कहाँ कहाँ से बेचारे अपना घर का गुजारा कर रहे हैं। इसलिए हमें फिजूल खर्ची नहीं कर, नहीं करनी चाहिए और अपने पैसों को जमा करना चाहिए, पता नहीं कब हमें पैसों की ज़रूरत पड़ जाए। ठीक है बच्चों तो आपको मुझे पूरी उम्मीद है समझ में आ रहा होगा। तो बच्चों लाइक the video video को लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर कीजिए और साथ में बच्चों सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ बेटा सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, दूसरे बच्चों के से भी कहिएगा कि वो देखें वीडियो अच्छी लगे तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। और बच्चों एक बात और, हमारी जो SRS Learning है बेटा वो केजी क्लास से नाइन्थ क्लास तक के बच्चों की सारी वर्कशीट बनाता है। इस बच्चे, इस बात को प्लीज़ आप ध्यान रखिएगा रखिएगा और दूसरों के साथ भी शेयर कीजिएगा। ठीक है बच्चों, मिलते हैं आगे की वर्कशीट के साथ। हमेशा खुश रहिए, हमारी यही आप दुआ है और पढ़ते रहिए और कोविड नाइन्टीन से बेटा बच के रहिए। हमेशा कहीं भी जाएं मास्क लगाएं, दो गज दूरी का ध्यान रखें और अपने हाथों को टाइम टू टाइम सैनिटाइज़ कीजिए। बाय बच्चों।